वो पराई मान, चौथे चौथे फेरे बाई हुई रे पराई। राजस्थान में केवल 3.5 फेरे होते हैं और ये 3.5 फेरों की परंपरा चली है पाबूजी से। पाबूजी मां देवल चारण की गायों की रक्षा करने के लिए 3.5 फेरों बीच में त्याग करके कटार से अपना गठजोड़ा काट करके वहां से चल पड़ते हैं। तो पाबूजी की जो सालियां होती हैं वो कहती हैं पाबूजी को, जेज हूंत कर जींद तस्वीरां लिख लिया तुरत, भड़े जे छड़ो बींद उमर कोट नहीं आवसी। और मित्रों उसी से 3.5 फेरों की परंपरा चली। तो चौथे चौथे फेरे बाई हुई रे पर याद रखना, भावर पड़ते समय 3 गीत, फेरों के समय 3 गीत, हतड़ेवो, चंवरी और सेवरडो। ध्यान दीजिएगा इनके बाद कौन से गीत। अब फेरा फाटी क्रियाक्रम समाप्त और फेरों के बाद में एक गीत गाया जाता है जिस गीत का नाम है जला। कौन सा गीत है जी? जला। और जला गीत कब गाते हैं? फेरों के बाद। फेरों के बाद दूल्हा और दुल्हन दोनों को कहां ले जाते हैं? बारात के डेरे पर। बारात का डेरा मीन्स राजकीय प्राथमिक विद्यालय में। फेरों के बाद दूल्हा दुल्हन को बारात के डेरे, छोरो इस डेरे को पूर्वी राजस्थान में बोलते हैं जनवासा। बारात के डेरे वो भी लिख देता हूं, हिंदी में कहते हैं इसको जनवासा। जनवासा में ले जाते हैं साहब। आगे आगे दूल्हा और फिर साथ में महिलाएं चलती है दुल्हन के साथ, और फिर कौन सा गीत गाती हैं? वो डेरे पर जाकर के देखते हैं कि आधी रात के बाद में वो पड़े हुए जो इनके दूल्हे के जो गांव के लोग हैं, यानी हमारे दुल्हन के ससुराल वाले, वो बेलखने हैं या लखने हैं, वो पड़े हुए उन स्थितियों से पता चल जाएगा। तब जाके कौन सा गीत गाते हैं? जला। याद रखना, जला गीत वधु पक्ष की महिलाएं गाती हैं। मैं लिख ही देता हूं, नहीं तुम डाफा चूक हो जाओगे। वधु पक्ष की महिलाएं, कौन से पक्ष की? वधु पक्ष की महिलाएं गाती हैं। बारात के डेरे पर जाकर दूल्हा दुल्हन को साथ ले जाती हैं और कैसे गाती हैं? हो जल्ला सैन में तो राजरा डेरा निरखण आया जी जलाल। हे जलाल, हम तो तेरे डेरे को निरखने आए हैं। हो मिर्गा नैनी रा जलाल, जियारी प्यारी रा जलाल, में तो राजरा डेरा निरखण आया जी जलाल। अविभाजित राजस्थान, 47 से पहले का राजस्थान जिसका बंटवारा नहीं हुआ था। राजस्थान में क्या क्या चीजें कि छींटा मायली छींटे भली मुल्तानी जी। मुल्तान एक जगह बैठो जो बंटवारे के बाद पाकिस्तान में चला गया। मीरपुर, अमरकोट, थारपार, मुल्तान राजस्थान का हिस्सा है, लेकिन दुर्भाग्य से राजनीति ने ये सीमाएं खींच दी, लेकिन संस्कृति आज भी नहीं बट पाई, आज भी वो संस्कृति वहां भी पाई जाती है। छींट एक कपड़ा होता है, क्या क्या विशेषताएं बताई गई उसमें मरुधरा की कि छींटा मायली छींटे बली मुल्तानी जी, वो मिर्गा नैनी राजलाल, हे हिरणी की समान आंखों वाली इस दुल्हन के जलाल, वो मिर्गा नैनी राजलाल प्यारी जोड़ी राजलाल में तो राजरा डेरा निरखण आया जी जलाल। कि राण्या मायली रानी भली ओ भट्टियाणी जी। सबसे महत्वपूर्ण राजपूत समाज में सर्वाधिक महत्व किसी जाति की महिला को दिया गया कि हर राजपूत चाहता था कि मेरी पत्नी भटियाणी राजपूत है। कि तो राण्या मायली रानी भली भटियाणी जी, हमारी जोड़ी राजलाल। मित्रों याद रखने की बात है, ये जला गीत बहुत महत्वपूर्ण है। पूछा जाए कि जो आज शादी में गाया जाता है जला गीत, ये जला गीत कहां से लिया गया है? ये प्रसिद्ध प्रेम कथा, प्रसिद्ध प्रेम कथा, और वो प्रेम कथा कौन सी है? जलाल बबूना। जलाल बबूना, प्रसिद्ध प्रेम कथा जलाल बबूना से प्रेरित है। बेटा जलाल नाम का एक लड़का होता है जो एक महिला से प्यार करता है, उस महिला का नाम है बबूना। और दुर्भाग्य की बात, ये बबूना जलाल की मामी थी और नाणदे को मामी से प्यार हो जाता है। मैं तो पतली पड़ गई नाणदा थारा मामा रे बिना, वो मामा के बिना पतली पड़ रही है अपने वाली, और ये पड़ गई थी नाणदे के बिना। तो मामा और नाणदे की लव स्टोरी है, इसीलिए कहते भांजे को घर में नहीं रखना चाहिए, नहीं वो गड़बड़ कर जाता है। मामा तो भांजे को रखता था और मामा घर को बर्बाद कर गया। तो ये बहुत प्रसिद्ध लव स्टोरी है। पाकिस्तान में जो जगह सिंध, सिंध का सूमरा नाम का शासक था, उस सूमरा शासक का भांजा था जिसका नाम था जलाल। और साहब जलाल की बचपन में मम्मी पापा मर गए, तो वो सूमरा जलाल को अपने घर ले आया था। उसका लालन पालन क्या, इतना सुंदर था ये जलाल, इतना सुंदर था कि पूछो मत। एक दिन वो सूमरा कहीं गया था शिकार करने, सूमरा बूढ़ा था मामा, और वहां पर पनघट पर पानी भरती हुई बबूना को देख लिया, और बबूना को देखकर सूमरा की हालत खराब। हम दिल दे चुके सनम, हम तुम्हारे हैं तुम्हारे सनम। कोयला फिल्म देखना, वो की वो स्टोरी। अब मामा सूमरा के दो जचगी शादी करूं तो बबूना से करूं, लेकिन वो तो बूढ़ा था, बूढ़े की शादी कौन करे। तो इसने सूमरा ने एक तरकीब निकाली और बबूना के पास फोटो भेज दी जलाल की कि मैं ये हूं। सूमरा ने फोटो इसकी भेज दी और कहा मैं ये हूं और तुझसे शादी करना चाहता। बबूना ने जलाल को देखा और हम भी दिल दे चुके सनम हां कर दी। दोनों का निकाह हो गया। शादी के बाद प्रथम रात्रि की मिलन में जब बबूना ने देखा उस बूढ़े खापट को, राम सफेद दाढ़ी बड़ी वीर, हे भगवान बर्बाद कर दिया, ये बूढ़ा बींद कहां से, फोटो किसकी और आ गया कौन सा। अब सब, लेकिन अब तो वो निकाह हो गया, अब स्वीकार भी कर लिया, करे तो क्या करे। लेकिन बबूना ने एक दिन महल में घूमते हुए जलाल को देखा रहा, जिसकी फोटो मैंने देख के हां करी थी वो तो ये है। उसको बुलाया और पूरी स्टोरी बता दी। बोले तेरे मामा ने ऐसे ऐसे तेरी फोटो भेज के मेरे साथ छल कपट किया। मित्रों शायद ये कहानी बताने की कोई आवश्यकता नहीं है, बहुत प्रसिद्ध लव स्टोरी है। और उसी के बाद में इनकी प्रेम कथा प्रारंभ होती है और किस प्रकार बलूचिस्तान के विद्रोह को दबाने के लिए सूमरा इस जलाल को मरवाने का एक उपाय ढूंढता कि बलूचिस्तान के विद्रोह को दबाने भेज, तो बलूचिस्तान के विद्रोह को दबाने जाता है, लेकिन महाबली ये वीर जलाल उस विद्रोह को दबा करके आ जाता है। और जैसे ही शाम के समय कई साल भर बाद में पहुंचा, देखिए कौन कौन क्या क्या कह रहे हैं। किशनगढ़ डाला चौधरी का राम राम भाई मामा, दो डन मामा भी पढ़ रहे हैं गुरुदेव, पढ़ो पढ़ो बेटा किशन देख ले तो। पंडित जी मैंने तो कर लिया, जय भोले बाबा की। मैंने इतने दिन क्लास नहीं ले पाया, अब बहुत आपने लालियां बजाई, अब तो ध्यान दो क्लास में, अपने क्लास नहीं ली मैंने ही नहीं। लवली जी क्या बात है, क्या बात, शेर हैं। ओके राहुल जी, मामा बात भरने आया तब गांव के कांकड़ पर लाल रंग का कपड़ा रखते हैं ना, गलत बात कह रहा है बेटा, उससे तो कांकड़ पैरावणी या कांकड़ उढ़ावणी कहते हैं। और चूंदड़ी होती है जो झाड़ी को उड़ाई जाती है। भाई गांव में अगर फिर भी कोई आया गया, कोई मंगता भिखारी भी नहीं रह जाए, आज मैं भात भरने आया, तो वो जो भिखारी कोई भी होता वो ले जाता उसको। किशनगढ़ डाला छोटा चौधरी का राम राम छोटा मामा, मजा आ गया यार, मजा आ गया यार सर।
शादी में रात को भी बताओ गुरुजी, शादी में रात। सागर तू बुला लेना तेरे घर पे, वहां बताऊंगा। सर बिजोरा क्या है? लवली गुरुजी नहीं पढ़ाते बेटा, 6 महीने हो गए मैंने वो छोड़े ही, मैं तो काफी दिनों से पहले से यहीं पढ़ा रहा हूँ। जय हो, कल देखा हूँ सर पढ़ा रहे हो सर, मेरी पहली क्लास है। कौन कह रहा है? दशरथ गुजर, क्या बात है। प्रिया शर्मा कह रही है पापा, शाबाश प्रिया। अरे भूरी बाई है कि तू भूरी बेटी नामा वाली है ना? सर सर क्या बात क्या बात क्या बात, नमस्कार नमस्कार। आइए चलते हैं मित्रों। <clears throat> तो जलाल और बबूना की जो प्रेम कथा है, फिर वो जलाल आता है किस प्रकार बबूना रात्रि में मिलने जाती है, उसको आने नहीं दिया जाता, तब वो बबूना जलाल के लिए गीत गाती है, मिर्गा नैनी रा जलाल, वो मेरे जियारी प्यारी रा जलाल, मैं तो राजरा डेरा निरखण आया जी जलाल। तो मित्रों ये जलाल।